नमस्कार दोस्तों, मैं prabhat tiwari स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल prabhat tiwari study iq पर। दोस्तों आज मैं आपके लिए हिंदी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक सकर्मक और अकर्मक क्रिया का बेहतरीन सा ट्रिक लेकर आया हूं कि आप सेकंडों में सकर्मक और अकर्मक क्रिया को कैसे पहचान सकते हैं। वैसे ये काफ़ी सारे स्टूडेंट का डाउट रहता है कि सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया को कैसे पहचानें, और यहाँ से जितने भी एग्जाम हो रहे हैं, चाहे यूपी पुलिस ले लीजिए, यूपी पुलिस फायरमैन ले लीजिए, या फिर you, UP police sub inspector लीजिए, या फिर जहाँ कहीं भी हिंदी का जिक्र होता है, चाहे वो स्टेट लेवल का एग्जाम हो या फिर कोई एसएससी कोई भी परीक्षा करा रही हो, जहाँ पे भी हिंदी पूछ रही है वहाँ से सकर्मक और अकर्मक क्रिया से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। चाहे आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर उठा लीजिए जो अभी उत्तर प्रदेश पुलिस का हुआ है 2018 में, वहाँ पे दो देखिएगा 3 से 4 क्वेश्चन सकर्मक अकर्मक क्रिया से पूछा है। तो दोस्तों आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल बटन को जरूर दबा दीजिएगा, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय समय तक पहुंचता रहे। तो चलिए बात करते हैं, सबसे पहले हम क्रिया के बारे में जानेंगे, उसके बाद जानेंगे सकर्मक क्रिया क्या है और अकर्मक क्रिया क्या है। तो क्रिया की डेफिनेशन हो जाएगी, जिस शब्द से किसी कार्य का करना होना पाया जाता है उसी को हम कहते हैं क्रिया। जैसे हमारा पढ़ना, खेलना, दौड़ना, खाना पीना, रोना, सोना, दैनिक जीवन में जितनी भी क्रियाएं होती हैं दोस्तों वही तो हमारी क्रिया होती हैं। अब बात करते हैं दोस्तों क्रिया के भेद। कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद हैं, कौन कौन से? एक तो हमारी हो जाएगी सकर्मक क्रिया और एक हो जाएगी हमारी अकर्मक क्रिया। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं सकर्मक क्रिया की परिभाषा, उसके बाद आपको ट्रिक से बताएंगे कि आप सकर्मक क्रिया को कैसे पहचान सकते हैं। तो सकर्मक क्रिया की परिभाषा हो जाएगी, जिस क्रिया में कर्म का होना जरूरी होता है वह हमारी सकर्मक क्रिया होती है। इन क्रियाओं का असर कर्ता पर ना पड़कर कर्म पर पड़ता है। ये छो-, ये थी दोस्तों हमारी छोटी सी डिफिनेशन सकर्मक क्रिया की। अब हम आपको बताएंगे कि आप सकर्मक क्रिया को पहचानेंगे कैसे। जैसे आपको एग्जाम में दे दिया, बहुत सारे शब्द दे दिए और उसमें बत-, पूछ लेगा आपको सकर्मक क्रिया है या अकर्मक क्रिया है। तो आपको करना क्या है, दो शब्द आपको याद रखना है। अगर आपको सकर्मक और अकर्मक क्रिया पहचानना है तो दो शब्द याद, याद रखना होगा। एक तो हमारा हो जाएगा <clears throat> क्या, एक शब्द हमारा हो जाएगा क्या, और दूसरा शब्द हमारा हो जाएगा किसको। क्या और किसको, इन दो वर्ड को याद, याद रखिएगा दोस्तों, आपका सकर्मक और अकर्मक क्रिया कभी नहीं गलत होगा। तो सबसे पहला हमारा सेंटेंस है श्याम ने खिलौना तोड़ा। इसमें मैंने आपको दो शब्द बताया है। सबसे पहले आपको प्रयोग क्या करना है, क्या। सबसे पहले आपको क्या प्रयोग करना है, क्या, क्या और किसको। दो शब्द आप याद रखिएगा, क्या और किसको हमें लगाना है। यही दो शब्द दोस्तों हमें पहचान बताएंगे कि सकर्मक क्रिया है या अकर्मक क्रिया है। तो सबसे पहले हमें क्रिया पहचाननी होगी कि इसमें क्रिया कौन सी है। तो तोड़ा, तोड़ना से ही तो हमारी बने है तोड़ा। लिखना से दोस्तों हमारा लिखता, खेलना से हमारा बनता है खेलता, और खाता से बनता है दोस्तों हमारा खाना। यही तो दोस्तों हमारी क्रिया हो जाएगी। तो हमें करना क्या है, जस्ट हमें क्रिया के पहले क्या और किसको दो शब्द लगाना है। ध्यान रखिएगा, क्या और किसको।
क्रिया से पहले लगाएंगे और क्या और किसको लगाने पर यदि हमें प्रॉपर तरीके से आंसर मिल जाए क्या और किसको का, तो समझ लीजिए सकर्मक क्रिया हो जाएगी। अगर हमें क्या और किसको का आंसर नहीं मिलता है तो अकर्मक क्रिया हो जाएगी दोस्तों। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। श्याम ने खिलौना तोड़ा। पहला क्वेश्चन है श्याम ने खिलौना तोड़ा। अब मैं आपसे कहूँगा, मैंने क्या बताया था आपको, क्या और किसको लगाना है क्रिया के जस्ट पहले। तो तोड़ा, तोड़ना के पहले हमें क्रिया लगानी है। तोड़ना के पहले जस्ट हमें क्या या किसको लगाना है। मैंने कहा क्या तोड़ा, क्या तोड़ा, क्या तोड़ा, तो आप कहेंगे खिलौना तोड़ा। इसका मैं आंसर मिल रहा है क्या तोड़ा, तो आप कहेंगे खिलौना तोड़ा। अब मैं कहूँगा भाई, अब मैं आप, आप हमें किसको लगा कर बताइए, किसको तोड़ा। आप यहाँ लगाइए किसको तोड़ा, देखिएगा किसको लगाइएगा, किसको तोड़ा, तो आप कहेंगे भाई खिलौने को तोड़ा, तो इसका भी हमें आंसर मिल रहा है। तो ये हमारे हो जाएगा सकर्मक क्रिया। जहाँ पर भी क्या और किसको लगाने पे हमें उसका आंसर मिल जाए वो हमारी हो जाएगी सकर्मक क्रिया। और ध्यान रखिएगा आपको क्रिया पहचानना बहुत ज़रूरी है। तो तोड़ा, खे, लिखना, लिखना, खेला, खाता, ये हमारी, ये सब हमारी क्रिया हो जाएंगी। अगला क्वेश्चन है राहुल निबंध लिखता है, तो क्या लिखता है? सबसे पहले हम क्या लगाएंगे, क्या लिखता है, क्या, तो आप जैसे ही क्या लगाएंगे तो आपको मिल जाएगा निबंध लिखता है। इसका आंसर मिल गया ना, निबंध लिखता है। तो ये तो हमारी प्रॉपर तरीके से ट्रिक वर्क कर रही है। अब हमें देखना क्या है, किसको लगाना है, किसको लिखता है। ये तो हमारे लिखना है तो हमारी क्रिया है, इसके पहले हम किसको लगा देते हैं, किसको लिखता है, तो आप कहेंगे भाई निबंध को लिखता है। तो यहाँ पर भी हमें क्या और किसको का आंसर मिल गया, तो ये भी हमारी दोनों सकर्मक क्रिया हो जाएगी। अगला देखते हैं दोस्तों, धोनी क्रिकेट खेलता है। मैं कहूँगा क्या खेलता है, खेलना के पहले मैंने क्या लगा दिया, क्या लगा दिया। अब पूछूंगा क्या खेलता है, तो आप कहेंगे जाहिर सी बात है, साफ साफ दिख रहा है क्रिकेट खेलता है। कहूँगा ठीक है भाई, क्या से तो हमें आंसर मिल गया, अब हमें किसको लगाकर दिखाइए, इससे हमें आंसर मिलता है। तो मैंने कहा ठीक है, मैं किसको लगा देता हूँ। तो मैं लिख दिया किसको खेलता है, किसको खेलता है, तो आप कहेंगे भाई क्रिकेट को खेलता है। किसको खेलता है, क्रिकेट को खेलता है। तो यहाँ भी हमें क्या और किसको का आंसर मिल गया। अब देखते हैं राजू सेब खाता है, तो यहाँ पर देखिएगा क्या खाता है, क्या खाता है, आप कहेंगे सेब खाता है। इस अब मैं कहूँगा भाई किसको लगाकर हमें आंसर दिखाइए, तो आप कहेंगे भाई लाओ मैं किसको भी लगा देता हूँ। तो आप कहेंगे किसको खाता है, किसको खाता है, तो मैं कहूँगा सेब को खाता है। तो यहाँ से भी हमें इसका आंसर मिल गया है। अब चलते हैं, बात करते हैं दोस्तों, अगला है हमारा अकर्मक क्रिया के बारे में। अकर्मक क्रिया की पहचान है जिस क्रिया का कार्यकर्ता तक ही सीमित रहे, अर्थात जहां कर्म का अभाव होता है उसे हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। यानी कहने का मतलब जिस शब्द में कर्म का अभाव होता है वही हमारी अकर्मक क्रिया हो जाएगी। अब यहाँ पर भी वही ट्रिक काम करेगी दोस्तों, क्या और किसको लगाना है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखिएगा, कि अगर क्या और किसको का आंसर नहीं मिल रहा है तभी हमारी अकर्मक क्रिया हो जाएगी। तो यहाँ पर लगा कर देखिएगा क्या और किसको, अगर आपको आंसर मिल जाता है तो सकर्मक होगी, नहीं तो अकर्मक होगी। चूंकि अकर्मक के उदाहरण है तो यहाँ पर क्या और किसको का आंसर नहीं मिलेगा। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा, कुत्ता दौड़ रहा है, तो मैं कहूँगा भाई सबसे पहले मैं क्या लगाता हूँ, क्या लगाता हूँ, क्या दौड़ रहा है, क्या रहा है, क्या दौड़ रहा है, तो आप कहेंगे भाई कुत्ता दौड़ रहा है। मैंने कहा यार इसमें तो भी तो क्या का आंसर मिल रहा है, तो मैंने आपको क्या बताया है, क्या के साथ किसको भी लगाना है। अब आप किसको लगा कर देखिएगा, किसको दौड़ रहा है, किसको दौड़ रहा है, तो आप कहें भाई कुत्ता को दौड़ रहा है, तो ये तो कभी नहीं सही होगा, कुत्ता को दौड़ रहा है। आप लगा कर देखिए, कुत्ता को दौड़ रहा है, कभी इसका आंसर मिल रहा है क्या दौड़ रहा है, कुत्ता को दौड़ रहा है। ये दोस्तों हमारी अकर्मक हो जाएगी। अगला है पक्षी उड़ रहे हैं, यहाँ पर भी आप क्या लगाइए, क्या उड़ रहे हैं, ये हमारी क्रिया हो जाएगी। तो क्या उड़ रहे हैं, क्रिया के जस्ट पहले क्या लगाएंगे, क्या उड़ रहे हैं, आप कहेंगे पक्षी उड़ रहे हैं, तो आप कहेंगे यार क्या से तो हमें आंसर मिल रहा है, तो मैंने क्या बताया है आपको किसको भी लगाना है। मैं कहूँगा किसको उड़ रहे हैं, तो आप कहेंगे पक्षी को उड़ रहे हैं। कभी ऐसा आपने सेंटेंस देखा है पक्षी को उड़ रहे हैं, तो दोस्तों ये हमारा अकर्मक क्रिया हो जाएगी क्योंकि इसमें कर्म नहीं है। अगला है मोहन खड़ा है, तो मैं लगाऊंगा क्या, क्या खड़ा है, आप कहेंगे मोहन खड़ा है। अब मैं कहूँगा किसको लगाइए, किसको खड़ा है, तो मोहन को खड़ा है। मोहन को खड़ा है में आंसर मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, क्योंकि ये हमारा गलत हो जाएगा, अकर्मक हो जाएगा। अगला है ईसु सो रहा है, मैं कहूँगा क्या लगाइए, क्या सो रहा है, आप कहेंगे ईसु सो रहा है, तो क्या का तो हमें आंसर मिल रहा है, लेकिन देखिएगा किसको का नहीं मिलेगा। ए, मैंने कहा किसको सो रहा है, तो आप कहेंगे ईसु को सो रहा है, ईसु को सो रहा है। ये कोई सेंटेंस है कि ईसु को सो रहा है, तो ये हमारा अकर्मक हो जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों क्या और किसको का जो बेहतरीन ट्रिक है इसको आप समझ पाएंगे। अब मैं आपको प्रैक्टिस सेट हल कराता हूं, जो आपके डाउट्स हैं वो सारे क्लियर हो जाएंगे। क्वेश्चन है मैं गेहूं पिसवाता हूं, तो इसमें क्या लगाइएगा आप, क्या पिसवाता हूं, क्या पिसवाता हूं, सबसे पहले आप क्या लगाइएगा, क्या पिसवाता हूं, क्या पिसवाता हूं, तो आप कहेंगे भाई गेहूं पिसवाता हूं। अब मैं लगाऊंगा किसको पिसवाता हूं, किसको, जैसे मैंने किसको लगाया तो आप कहेंगे किसको पिसवाता हूं, तो आप कहेंगे गेहूं को पिसवाता हूं। यहाँ पे आपको आंसर मिल रहा है ना, गेहूं को पिसवाते हैं, तो ये हो जाएगा आपका सकर्मक क्रिया हो जाएगी, ये आपकी सकर्मक हो जाएगी। अगला है पानी बरस रहा है, मैं कहूँगा क्या बरस रहा है, तो आप कहेंगे भाई पानी बरस रहा है। अब मैं कहूँगा किसको लगाकर दिखाओ, तो आप कहेंगे किसको बरस रहा है, तो पानी को बरस रहा है। ये आपका आंसर मिल रहा है, पानी को बरस रहा है। कभी भी ऐसा वर्ड देखा है पानी को बरस रहा है, तो ये हमारा नहीं मैच कर रहा है।
तो ये हमारा हो जाएगा अकर्मक क्रिया। पहला हमारा सकर्मक हो जाएगा और दूसरा हमारा अकर्मक हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखिएगा। ये हमारा पहला वाला सकर्मक और दूसरा वाला अकर्मक हो जाएगा। अब अगला दे, अगला देखते हैं, शिशु सो रहा है। मैंने कहा शिशु सो रहा है, तो क्या लगाइएगा, क्या सो रहा है, तो आप कहेंगे शिशु सो रहा है। अब जैसे ही आप किसको लगाएंगे, किसको सो रहा है, शिशु को सो रहा है, ये शब्द बैठ रहा है, शिशु को सो रहा है, शिशु को सो रहा है, ये शब्द आपका नहीं बैठ रहा है, तो ये भी हमारा हो जाएगा अकर्मक क्रिया, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला है वह अपना सर खुजलाता है, तो मैं कहूँगा क्या लगाइए, क्या खुजलाता है, तो आप कहेंगे सर खुजलाता है, सर मतलब वही जो हमारा हेड हो जाता है। अब आप कहेंगे किसको लगाइए सर, तो मैं कहूँगा किसको लगाकर दिखाता हूँ, किसको खुजलाता है, तो यहाँ देखिएगा हमें आंसर मिल रहा है सर को खुजलाता है, सर को खुजलाता है। ऊपर देखिए यहाँ नहीं किसको का आंसर नहीं मिल रहा है, कौन किसको का, लेकिन यहाँ किसको का भी आंसर मिल रहा है, तो ये हमारा हो जाएगा सकर्मक क्रिया। अब अगला देखते हैं दोस्तों, ये चीज़ें तुम्हारी जी ललचाती हैं, तो यहाँ भी क्या क्या लगाइए, क्या ललचाती हैं, तो आप कहेंगे जी, जी मतलब क्या होता है, मन होता है। अब मैं कहूँगा दोस्तों सकर्मक क्रिया है, तो आप किसको लगाकर दिखा दीजिए, अगर किसको का भी आंसर मिल जा रहा है तो हमें सकर्मक क्रिया का पता चल जाएगा। तो मैं किसको भी लगा दिया, किसको ललचाती हैं, तो आप कहेंगे जी को ललचाती हैं, जी को ललचाती हैं, देखिएगा जी को ललचाती हैं, तो यहाँ से आपको इसका आंसर मिल रहा है। चलते हैं दोस्तों अगला प्रैक्टिस देखते हैं। पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, तो मैंने कहा क्या उड़ रहे हैं, तो आप कहेंगे पक्षी उड़ रहे हैं। मैंने कहा क्या उड़ रहे हैं, क्या उड़ रहे हैं, तो आप कहेंगे पक्षी उड़ रहे हैं। अब कहूँगा किसको लगाकर दिखाइए, तो आप कहेंगे आकाश को उड़ रहे हैं, आकाश को उड़ रहे हैं, तो ये दोस्तों हमारा अकर्मक हो जाएगा क्योंकि इसमें किसको वाला नहीं बैठ रहा है। अगला है बालक खिलौना पाकर हंसता है, तो मैं कहूँगा क्या पाकर हंसता है, क्या हंसता है, क्या पाकर हंसता है, तो आप कहेंगे खिलौना पाकर हंसता है। मैं कहूँगा किसको पाकर हंसता है, तो आप कहेंगे खिलौने को पाकर। तो यहाँ पर भी दोस्तों इसका हमें आंसर मिल रहा है, तो ये भी हमारा सकर्मक हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर हमें इसका आंसर मिल रहा है किसको पाकर उड़ता है, तो खिलौने को पाकर उड़ता है। क्या क्या हंसता है, तो खिलौना पाकर हंसता है, तो इसका भी हमें आंसर मिल रहा है। अगला क्वेश्चन है राम फल खाता है, तो यहाँ क्या किसको लगाइए, क्या खाता है, आप कहेंगे फल खाता है, इसका आंसर मिल रहा है। मैं पूछूंगा किसको खाता है, तो आप कहेंगे फल को खाता है, यानी क्या और किसको दोनों को लगाने पर हमें इसका सही आंसर मिल रहा है, तो ये भी हमारा सकर्मक हो जाएगा। अगला है राधा रोती है, तो क्या रोती है, मैंने कहा था सबसे पहले क्या लगाना है, क्या रोती है, तो आप कहेंगे राधा रोती है। किसको रोती है, तो आप ये देखिएगा सेंटेंस नहीं बैठेगा, राधा को रोती है, ऐसा कभी हो सकता है राधा को रोती है, तो ये हमारा हो जाएगा अकर्मक क्रिया हो जाएगी। अगला है सीता गीत गाती है, तो ये हमारा हो जाएगा सीता गीत गाती है। मैंने कहा क्या गाती है, तो आप कहेंगे गीत गाती है। अब मैं कहूँगा किसको लगाइए, किसको गाती है, तो आप कहेंगे गीत को गाती है, गीत को गाती है। तो यहाँ हमारा क्या और किसको दोनों फॉलो कर रहा है, तो ये हो जाएगा हमारा सकर्मक क्रिया। तो दोस्तों उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और दोस्तों मैं आपके लिए वॉच का भी वीडियो ऐसे प्रोवाइड करूंगा, कर्तवाची कौन सा है, कर्मवाची कौन सा है। तो दोस्तों अगला वीडियो होगा। अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। अभी के लिए जय हिंद।